नमस्कार, मैं गौरव पालीवाल पुनः उपस्थित हूं आप सभी के बीच और आज की महत्वपूर्ण खबरों की हम शुरुआत करते हैं राजस्थान की एक बहुत बड़ी खबर से। जी हां, आपने पिछले कुछ दिनों में एक सुर्खियों में जो हत्याकांड चल रहा है उसके बारे में सुना होगा और वह हत्याकांड है कृष्णा वाल्मीकि का हत्याकांड। जी हाँ, कृष्णा वाल्मीकि का जो हत्याकांड है उससे पूरा राजस्थान आहत हुआ है। उसी को न्याय दिलाने के लिए आज राजसमंद के सर्व हिंदू समाज द्वारा एक ज्ञापन जिला कलेक्टर को सौंपा गया है, जिसमें विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, उन सभी के तमाम कार्यकर्ता वहां मौजूद थे। और उस ज्ञापन को सौंपते हुए उन्होंने यह निवेदन किया है कि कृष्णा वाल्मीकि को जल्द से जल्द इंसाफ मिल सके और उनके जो हत्यारे हैं उनको जल्द से जल्द फांसी की सज़ा हो। इस दौरान उस कार्यक्रम में पार्षद सूर्यप्रकाश जांगीड़, सोनू पालीवाल, हिमांशु सिंह, गौरव पालीवाल सहित शक्ति अन्य कार्यकर्ता मौजूद थे। अगली खबर के लिए चलते हैं केलवा की ओर। आज ग्राम केलवा के दौरे पर आसीन विधायक जब्बर सिंह पधारे थे। उन्होंने वहां कार्यक्रम में भाग लेकर वृक्षारोपण किया। इसके पश्चात वहां के नवयुवक मंडलों ने उन्हें इकलाई पगड़ी पहनाकर सम्मानित किया। इस कार्यक्रम में प्यारेलाल तेली, कमलेश पालीवाल, रामलाल तेली, मनीष गांग, राजू भाई जोलाई, रमेश बोराना, भवानी शंकर तेली, लक्ष्मण प्रजापत, अनिल पालीवाल आदि कार्यकर्ता उपस्थित थे। अगली खबर राजसमंद विधानसभा क्षेत्र के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। जी हां, आज राजसमंद विधानसभा क्षेत्र की विधायक दीप्ति माहेश्वरी ने विधानसभा में पद एवं गोपनीयता की शपथ ली है। यह शपथ लेते हुए उन्होंने राजसमंद का गौरव विधानसभा में बढ़ाया है। हम Rajsamand Express की टीम की ओर से उन्हें हार्दिक बधाई एवं शुभकामना देते हैं। और हमें बहुत अच्छा लग रहा था कि राजसमंद की विधायक को नाथद्वारा के विधायक, जो कि अभी के विधानसभा के अध्यक्ष हैं डॉक्टर cp joshi, उन्हें पद एवं गोपनीयता की शपथ दिला रहे थे। साथ ही कहते हैं कि मेवाड़ की मिट्टी में संस्कार बसे हुए हैं। जी हाँ, उन्हीं संस्कारों का सम्मान रखते हुए आज उन्होंने शपथ लेने के पश्चात नाथद्वारा विधायक एवं विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर cp joshi के चरण छूकर उनका आशीर्वाद भी लिया। आदरणीय दीप्ति जी को Rajsamand Express जो बधाई दे ही रहा है, उसी के साथ साथ उन्हीं के पार्टी के एक समर्पित कार्यकर्ता मुकेश जी जोशी पसुंद, जो कि प्रताप मंडल के अध्यक्ष हैं, उन्होंने दीप्ति माहेश्वरी को Rajsamand Express के माध्यम से शुभकामनाएं प्रेषित की है तथा शुभकामनाओं में उन्होंने यही कहा है कि हम यही चाहते हैं कि ठाकुर जी के आशीर्वाद से दीप्ति जी आने वाले समय में राजसमंद को नए विकास के आयाम तक पहुंचाए और प्रभु उनका मार्ग प्रशस्त करते रहें। आज प्रभु जगन्नाथ रथ यात्रा करने के लिए नगर में निकल चुके हैं। आपको सभी को पता है कि उड़ीसा की पूरी जगन्नाथ यात्रा बहुत ही जोरों शोरों से मनाई जाती है, लेकिन इस साल वह कोविड नियमों को चल देखते हुए, कोविड नियमों का पालन करते हुए मनाई जा रही है। हालांकि द्वारकाधीश और श्रीनाथ जी मंदिर में यह पर्व कुछ नक्षत्रों के हिसाब से कल ही संपन्न कर दिया गया और द्वारकाधीश मंदिर और श्रीनाथ जी मंदिर में प्रभु को रथ में विराजित कर मंदिर में भ्रमण कराया गया। साथ ही एक विशेष बात यह है कि प्रभु को आम और अंकुरी का इस दिन विशेष भोग लगाया जाता है, जिससे ठाकुर जी बहुत आनंदित होते हैं। प्रभु रसराज श्रीनाथ जी की पावन पुण्य धरा पर विगत तीन दिनों से शीतल संत परम श्रद्धेय मुरारी बापू द्वारा राम कथा का आयोजन किया जा रहा है। यह मिराज ग्रुप द्वारा इस कथा का आयोजन हो रहा है और यह कथा आदेश गौशाला राबचा स्थित कथा पांडाल में की जा रही है, जिसके अंदर पूर्णतः सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जा रहा है तथा 50 से अधिक लोग उस कथा में वहाँ शामिल नहीं हो पा रहे हैं तथा आस्था चैनल के माध्यम से इस कथा का प्रसारण सारे विश्व में हो रहा है। भारतीय जनता युवा मोर्चा की जिला कार्य योजनाओं को लेकर राजसमंद भाजपा कार्यालय में एक बैठक का आयोजन जिला अध्यक्ष मोहन कुमावत की अध्यक्षता में संपन्न किया गया। युवा मोर्चा के कार्यकर्ता किशन घाटरी ने बताया कि भारतीय जनता युवा मोर्चा की कार्य योजना की बैठक भाजपा कार्यालय पर मुख्य अतिथि प्रदेश उपाध्यक्ष व प्रभारी शिवांगी कानावत, विशिष्ट अतिथि जिला मंत्री भाजपा सुनील जोशी, जिला मंत्री महेंद्र सिंह चौहान के आतिथ्य में संपन्न हुई। अब चलते हैं आज के सवाल जवाबों की ओर। कल Rajsamand Express के माध्यम से हेमेंद्र सिंह जी ने आपसे एक सवाल पूछा था कि कल जो उन्होंने खबरें दिखाई उसमें एक ऐसी महत्वपूर्ण खबर थी जिसके अंदर उस कार्यक्रम में उन्होंने सारे भाजपा नेताओं के नाम लिए थे। साथ ही एक ऐसा नेता था जो कि अन्य दल से था, वह नेता कौन था? उसका सही जवाब होता है मांगीलाल टांक। मांगीलाल टांक राजसमंद कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं और वह जहां कल शिलान्यास कार्यक्रम हो रहा था उस क्षेत्र के पार्षद भी हैं। और यह जवाब हमें सबसे पहले भेजा है खलील जी डायर ने। खलील जी डायर भी नवीन जी विश्वकर्मा के साथ तीन बार हमें लगातार उत्तर भेज चुके हैं और वह भी बरोबर की इस रेस में शामिल हो चुके हैं। और आज की सवाल की ओर हम आते हैं और आज का सवाल जो आपको ये दिख रही है ना, इसी से पूछना चाहता हूँ कि राजस्थान के इतिहास में एक ऐसा कौन सा नेता था जिसको यूपीए के राज में रेल मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया था। आप हमें अपने जवाब नीचे दिए गए इन व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। हमसे जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और देखते रहिए Rajsamand Express.